नमस्ते दोस्तों हम अक्सर देखते हैं कि diabetes patient का ये complaint होता है कि उन्हें weakness महसूस हो रहा है जबकि उनकी sugar levels बड़ी हुई होती है बड़ वो कहते हैं कि मुझे weakness हो रहा है तो ये ऐसा क्यों होता है जब आपके muscles को glucose नहीं मिलता है उसके कारण वो fatigue में चले जाते हैं और जिसके क उनका weakness जो है वो पूरी तरीके से चला गया तो चले देखते क्या थी ये case तो ये जो आये थे तो उन्हें weight gain की शिकायत थी बजन उनका बढ़ रहा था जो कांदीवली में है उनके पास में वो पहुचे और वहाँ पर उनकी treatment शुरू कही गई पहले तो उनका examination किया गया examination के जो parameter से वो यहां में पहे दिखा देता हूं कि उनका वजन 79.3 था जो कि एक overweight category में आते है क्योंकि BMI 29 है blood pressure 120, 80, pulse 74, abdominal girth 100 से जाधा है तो ये problematic है ideally आपक 90 से कम abdominal धर्थ होना चाहिए BP का जो average है with medicine जब लिया गया तो वो hypertension में थे बहुत से बारा हम ऐसा देखते है कि patient को blood pressure की दवाईयों की जरुवत नहीं होती लेकिन फिर भी वो लेते रहते तो जब आप ambulatory blood pressure monitoring कराते हो देख कि 24 hours आपका blood pressure को record करता है तो हमें पता चलता है कि शायद आपको blood pressure की दवाईयों की भी जरुवत नहीं कि दवाईयों लेने के बाद में आपका blood pressure ये जरुवत से भी ज्यादा कम रह रहा है तो ऐसा ही कुछ ये भी case था HBOC भी इनका 6.7 यानिके borderline पर था तो इनको हमने हमारे जो पंचकर्म की treatment है वो शुरू कर दिया संप्रू नरुदेश शुद्धी करन की diet box हमने चालू कर दिया हमारे जो दवाईया है herbal medicines हो भी चालू किया योगा exercise ये सब हम करवाने लगे और इनको intensive monitoring के लिए हमने ले लि normal category आ गया है blood pressure normal हुआ है abdominal गर्द भी 10 cm से कम कर लिया है PP जो पहले hypotension में रह रहा था अब वो normal में रह रहा है क्यूंकि हमने दवाईया बंद कर दी हमें पता चल गया कि दवाईयों की आवशकता नहीं है पर HBOC जो 6.7 borderline रहा करता था वो अब non-diabetic range 5.9 में आ गया है और जो 3-4 प्रकार की दवाईया वो खा रहे थे वो दवाईयों भी हमने पुरी तरीके से इनकी बंद कर दी है तो यह उनका GTT रिपोर्ट है जैसे जब sugar normal आले लगती है तो हम 75 gram glucose का solution patient को पिला कर GTT की टेस्ट करते हैं दो घटे की बाद की sugar की जाज करते हैं और जिसमें हम द report है before and after जो कि हम मादवभग में हमारे क्लिनिक्स में करवाते हैं patient ने जो diet follow किया इस तरीके से हम monitoring उनके करते हैं उनका exercise का monitoring पूरा अच्छी तरीके से हम कर लेते हैं तो यह lifestyle modification पंच कर्मा diet करने से फाइदा क्या हुआ कि patient ने अपना sugar भी ठीक कर लिया patient ने अपना blood pressure भी ठ आ लिया overweight में थे या वो normal weight में आ गए आप सबको पता है कि जब हमारा वजन जादा होता है तो हमें बीमारिया होने के chances बहुत जादा बढ़ जाते हैं अब इन्होंने वजन कम कर लिया तो इनकी immunity भी बढ़ गए जो इने weakness मैसूस हो रहा था वो weakness पूरी तरीके से अब खतम हो चुका है इन direction पूरी तरीके से खतम हो चुका है constipation भी इनका ठीक हो गया है और पिछले दो सालों से हमने इनके सारी दवाया बंद रखिये अभी इनका सारा parameter जो है वो normal पे आ रहा है तो यह patient अभी तक हमारे follow-up में पिछले दो सालों से और इनका हमने सतकार भी किया है और ये डॉक्टर मीनल ने इनको treatment दिया था कांधिवली इस्ट ब्रांच में तो अगर आप कांधिवली में रहते हो मुंबई में रहते हो तो आप डॉक्टर मीनल से मिल सकते हो इसके बारे में आप guidance ले सकते हो कि कैसे हम इसे ठीक कर सकते हैं blood pressure को diabetes को वजन कैसे गटा सकते यह सारा कुछ हमारे पास उप्लब्द है और आप यहाँ पर जरूर इसका सेवा प्रदान कीजिए दन्यवाद